आज के इस science के दुनिया में भी कुछ चीज़ें ऐसे हैं जिसका कि आंसर science के पास भी नहीं है। time travel की बात करें तो बहुत सारे लोग इस पर believe नहीं करेंगे, पर वहीं पर बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि time travel मुमकिन है। और इस time travel के बारे में भी बहुत सारे साइंटिस्ट ने अपना अपना थ्योरी दिया है। तो आज हम बात करेंगे time travel की एक ऐसी ही घटना पर। इमेजिन कीजिए कि आप किसी train में बैठे हो कहीं जाने के लिए, पर वो train कभी अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचेगी ही नहीं। 14 जुलाई 1911 को train कंपनी zeneti ने ये अनाउंस किया कि उसने एक नया मॉडल ऑफ train लॉन्च किया है और उसने अपने 106 रेगुलर कस्टमर्स को फ्री राइड देने का ऑफर किया। तो सबने उसे साइन अप किया और train में बैठ गए। train स्टार्ट हुआ और सब लोग काफ़ी एंजॉय करने लगे। फिर बीच रास्ते में एक टनल आया जिसका नाम है लोम्बार्डी टनल। तो train उस टनल में घुसा तो सही, पर दूसरी एंड से कभी बाहर नहीं निकला। तो इस घटना के बाद रेलवे वर्कर्स ने पूरा इलाका छान मारा, पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन किया, पर train का एक भी पीस उस टनल के आसपास ही नहीं बल्कि पूरे train लाइन में कहीं पर भी नहीं मिला। उन्हें सिर्फ दो पैसेंजर्स मिले बेहोशी की हालत में। जब उन्हें मेडिकल में एडमिट किया गया और उनसे पूछा गया बाकी पैसेंजर्स के बारे में, तो उन्होंने बताया कि train उस सुरंग में एंटर करने के बाद कुछ टाइम बाद धुएं में चलने लगी और उनके खिड़की के बाहर का सीन बार बार चेंज हो रहा था, जैसे कि वो कोई टाइम लूप में फंस गए हो। तो उन्हें थोड़ा अजीब लगा और वो train से कूद गए। बाकी के 104 पैसेंजर्स का कहीं भी कोई अता पता नहीं मिला। पर जब train के हिस्ट्री को देखा गया तो एक हैरान कर देने वाला बात सामने आया। ये train गायब हुआ था 1911 में, पर जब उन्होंने इतिहास को देखा तो 1840 में ऐसा हो चुका था कि 104 पैसेंजर्स एक साइकेट्रिक हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे काफ़ी सीरियस कंडीशन में, और उन्होंने बताया कि वो यहाँ पे train से आए हैं। उन लोगों का दिमागी हालत ठीक नहीं था, इसलिए वो कुछ डिटेल में नहीं बता पा रहे थे। बस उन्होंने ये कहा कि हम train में आ रहे थे। तो time travel के कारण हो सकता है कि यही इंसान जो 1911 में गायब हुए थे वो उस टाइम में पहुंच गए थे पास्ट में। और पास्ट में वो डॉक्टर जो कि उन लोगों का इलाज कर रहे थे, उन्होंने ये बताया कि वो लोग काफ़ी सदमे में थे। उन लोगों में से एक के पास से एक मैच बॉक्स मिला था जिसका मैन्युफैक्चरिंग डेट था 1907, मतलब train गायब हुआ 1911 में, और उस आदमी के पास मिला उसके कुछ साल पहले यानी 1907 में मैन्युफैक्चरिंग हुआ एक मैच बॉक्स, और यही मैच बॉक्स अपीयर हुआ 1840 में ठीक 104 पैसेंजर्स के साथ, जो ये क्लेम कर रहे थे कि हम यहाँ पे train से आए हैं, पर कैसे आए हैं वो हम नहीं जानते। साइंटिस्ट का मानना है कि ये train time travel करके फ्यूचर से पास्ट चली गई थी, और ये train उसके बाद 1955 में भी एक बार और कई बार बहुत जगह देखा गया है। शायद ये train अभी भी कहीं पर टाइम लूप में फंसा हुआ हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दो और इसी तरह के फैक्ट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना।